हेलो फ्रेंड्स मैं किर्टी अपने चैनल गाडनिंग विद किर्टी वर्मा में आप लोग का हार दिक स्वागत करती हूं फ्रेंड्स आज मैं अपने छोटे से कीचन गाडन से कुछ हर्वेस्ट करने वाली हूं तो यह देखिए मेरे पालक कसा काफी अच्छी तरह से बैगन इसे भी मैं आज हर्वेस्ट कर लूँगी फ्रेंड्स इस बैगन के पेड़ को पिछले सब्ता मैंने आप लोग सथ शेयर किया था और काफी अच्छी इसमें फ्रूटिंग हुई है तो आज मुझे तोड़ लेना है और इधर देखिए टमाटर लगे हुए मेरे ले है तो चलिए और दिखाती हूं कुछ तो यह देखिए मेरे सेम फली में धेर सारे सेम लगे हुए इसे भी आज मुझे हार्वेस्ट कर लेना फ्रेंड्स तो हर हार्वेस्टिंग के बाद हम लोग को प्लांट में खाट डाला था जिसे आप लोग साथ शेयर किया था तो चल तो मैं जली जली तोड़ लेती हूं क्योंकि मुझे भी ठंड लग रही है तो तोड़ना जरूरी है था आज क्योंकि हार्वेस्टिंग भी करना जरूरी जब तक हम लोग हार्वेस्टिंग नहीं करेंगे तब तक इसमें ने फूल नहीं आएंगे तो फल भी नहीं बनेंग फिर उसको मिट्टी को अच्छी तरह से मिला दें उपर निचे कर दें ताकि नीट्रिशन धीरे-धीरे प्लांट को मिलता रहे और प्लांट अपना फ्लारिंग और फ्रूटिंग करता रहे तो बातों में मैंने इतनी सेम फली को तोड़ लिया है देखते हुँ कुछ और है क्या आप भी अपने छत पे या कहीं आपका पालकोनी में जगह हो तो आप उसमें किचन गार्डिंग कर सकते हैं बहुत असान है छोटे से ग्रो बैग में या कंटेनर में यहां तक कि चावल और गहूं के बोरियों में भी आप सबजियां उगा सकते हैं तो चलिए बैगन का हर्वेस्टिंग करते हैं तो देखिए इस बाल्टी में भी मैंने बैगन का पेड लगा है तो तूट गया था बालटी यह वाली एक काफी बड़ा बाल्टी है मेरा तो तूट गया था तो मैंने बैगन के दो पॉधे लगा दिये थे तो काफी अच्छी मात्रा में इसमें फ्रूटिंग हो रही है तो देखिए दो मैंने तोड़ा और देखती हूं और भी है उसे भी तोड लेती हूं तो बैगन के पेड को लगाते समय ध्यान रखना चाहिए ग्रूब एक थोड़ा मातरा में तो फ्रूटिंग आपको नहीं मिलेगा और नीम वाल का इस पर स्प्रे करते रहें मन्थ में दो बार या तीन बार तो देखिए मैंने इतना हर्वेस्टिंग कर लिए सेम फली और यह बैंगन है काफी है मेरे लिए फ्रेंड्स मेरे छोटे से कीचन गार्डन से मैंन इतनी अच्छी हर्वेस्टिंग की इस सभी और गेनिक हैं फ्रेंड्स इसमें कोई केमिकल नहीं है तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक ने टॉपिक के साथ अगर मेरा हर्वेस्टिंग का वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा तो लाइक औ स्टिक केर